नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल jobs wale bhaiya में। मैं Shivam Thakur. फ्रेंड्स, बात करेंगे एक, एक वैकेंसी आप लोग के बीच सर्कुलेट हो रही होगी। जैसा कि अभी आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, agriculture research and development of Bihar, ARD Bihar, और आपके हिंदी में इसका नाम फ्रेंड्स कृषि रिसर्च एवं विकास विभाग। और पोस्ट यहाँ पे बताया जा रहे हैं sahayak lekhapal, computer operator, parichari. ठीक है, तो बहुत सारे चैनल्स पे आपको इसको बताया जा रहा होगा कि अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको जैसे पता होगा कि आपका ये ट्रस्टेड चैनल है, यहाँ से आपको जो डिटेल मिलेंगे एकदम हंड्रेड परसेंट सही मिलेंगे। तो इसके बारे में जानने के लिए आपको इसके वेबसाइट पे भी ले चलेंगे, तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब बटन दबा लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा लीजिएगा। चलिए बताते हैं इसमें बताया क्या जा रहा है कि पोस्ट लेखापाल, computer operator और parichari. तो आजकल बिहार में चल के आ रहा है, जो भी वैकेंसी आने वाली होती है या फिर जो भी सबसे ज़्यादा लोग सर्च करते हैं, जैसे computer operator और parichari टाइप के पोस्ट, तो इन सभी पोस्ट पदों के नाम पे फेक वैकेंसी क्रिएट कर दिया जाता है। ठीक है, तो कुछ ऐसा ही है ये, आपको ये प्रूफ करके दिखाएंगे वीडियो में कि कैसे फेक है। अभी आपको इस PDF में क्या बताया जा रहा है कि इसका जो फॉर्म है कैसे भरना है इसके वेबसाइट पे जाके, और जो यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिटेल वगैरह है वो दिया हुआ है, वो भी आपको दिखा देते हैं। जो उम्र की जो सीमा है वो भी बताई गई है अठारह से सैंतीस वर्ष तक जनरल के लिए, और ओबीसी के लिए चालीस, एस सी एस टी के लिए बयालीस। ठीक है, और सबसे बड़ी बात है फ्रेंड्स कि आपको अगर जानना हो कि फेक वगैरह क्या है, तो जो आपको इस फॉन्ट पे यहाँ पे टाइपिंग दिख रहा है, इस फॉन्ट पे बिहार सरकार के किसी भी डिपार्टमेंट में ऐसे टाइपिंग पे कोई भी वैकेंसी जारी नहीं की जाती है। वैसे आपको साइट पे भी ले जाके दिखाएंगे। ठीक है, तो चयन का प्रक्रिया यहाँ पे बताया जा रहा है सौ अंकों की लिखित लिखित परीक्षा हो, होगी। बहुत सारे यहाँ पे बाउंड्री बांधा जा रहा है बांधा जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। आपको बता दें कि हंड्रेड परसेंट फेक है। चलिए इसके वेबसाइट पे भी ले चलते हैं आपको। इस PDF में आपको ये कहीं नहीं दिखेगा कि कितनी फ़ीस मांगी जा रही है। ठीक है, तो जबकि आपको अभी इसके वेबसाइट पर ले जाके जब इसको सबमिट करेंगे तो वहाँ पे आप देख पाएंगे कि यहाँ पे चार सौ रुपये आपसे डिमांड किए जा रहे हैं, जो कि एकदम बिल्कुल आपके पैसे डूबने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं इसके वेबसाइट पे। इसका वेबसाइट फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे दिख रहा है कि A R D Bihar dot O R G यहाँ पे है। तो चलिए इसी वेबसाइट पे चलते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि इसका ऑफिशियल वेबसाइट मैंने ओपन कर लिया है, A R D Bihar dot O R G. तो ऑफिशियल वगैरह कुछ नहीं है, ये आप लोग के पैसे ठगने के लिए कुछ दिनों के लिए क्रिएट किया गया है। जैसे ही इसमें कुछ अच्छे अमाउंट जमा हो जाएंगे उसके बाद ये वेबसाइट खुद ब खुद बंद कर दिया जाएगा। जिसने भी बनाया है ये, कोई भी आजकल वेबसाइट बना के फ्रेंड्स आप लोगों को चीट करने का काम कर रहा है। चलिए देखते हैं, ये वेबसाइट बनाई गई है, एकदम देखने से ही आपको फेक लग रहा होगा। वैसे अगर विश्वास नहीं है तो आप मेरे किसी भी वीडियो पे उठा के देख लें, और अगर आपको मेरे चैनल पे एक भी फेक वीडियो मिलती है तो मेरे तरफ से आपको एक लाख रुपए का इनाम भी मिलेगा। तो अभी मैं इसको फेक बता रहा हूँ। तो इसके बाद फिर फ्रेंड्स होता क्या है, अगर आप किसी वैकेंसी को फेक बताते हो तो जो भी इसके डेवलपर हैं जिन्होंने बनाया है वो जो आप आपको कॉन्टैक्ट मुझे करते हैं, फिर बताते हैं, धमकी वगैरह देते भी हैं, लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं है। जब आप फेक है तो फेक है फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट आपको एक भी पैसा नहीं देना है यहाँ पे। तो चलिए अभी आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स कि इसका जो वेबसाइट था वो आपको तो दिखा दिया। अभी यहाँ पे देखिए आप देख रहे होंगे कि रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म, और आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे इसका जो वैकेंसी आउट किया गया है उसके बारे में भी देखने को मिलेगा। <coughs> चलिए इसको पहले हम लोग देख लेते हैं कि कहाँ पे ये PDF के लिए बताया जा रहा है कि डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि यहाँ से आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह का जो दिया हुआ है, तो पहले एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके देखते हैं क्या कुछ ओपन हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स सीधा रजिस्ट्रेशन नंबर, एड्रेस वगैरह ये सब मांगा जा रहा है। अब क्यों मांगा जा रहा है उसका रीज़न मैं बता देता हूँ कि जब आप इसके रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं, मैं बताता हूँ, देखिए यहाँ रजिस्ट्रेशन वाला ये जो कॉलम है इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो ये आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा। और ओपन होने के बाद फ्रेंड्स इसमें आपका डिटेल आप यहाँ पे पोस्ट सिलेक्ट कर सकते हैं, sahayak lekhapal या फिर parichari, ठीक है। तो इसमें सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, जेंडर, मेल वगैरह में जो भी आपका कॉलम है उसको फिल करना है। आप इसमें कुछ भी फिल कर लो, ठीक है फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि आप डिस्ट्रिक्ट का नाम ही फिल करो, ए बी सी डी भी फिल करके जब आप इसको सबमिट करेंगे फ्रेंड्स फाइनली कोई भी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेंगे, आज का भी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेंगे तो वो भी सिलेक्ट हो जाएगा। इसी से आप समझ सकते हैं कितना ये फेक है। और उसके बाद बताते हैं फ्रेंड्स आपको, मैं इसको कंप्लीट फिल करके सीधा आपको सबमिट का बटन दिखाता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पे देखिए मैंने मोबाइल नंबर में पचपन डाला हुआ है और यहाँ पे देखिए नाम में कुछ से कुछ भी डाल दिया, ए बी सी डी भी डाला है, और तब भी इसको सबमिट बटन दबाएंगे तो ये सबमिट हो जाएगा और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर सामने आ गया। ये देखिए ये रजिस्ट्रेशन नंबर है और इससे आगे का फॉर्म फिलअप करना है, इसको कॉपी करके आप लोग करेंगे नहीं कोई, मैंने बस ऐसे ही आप लोग को बता दिया सावधान करने के लिए कि करना किसी को नहीं है। और उसके बाद फ्रेंड्स देखिए प्रोसीड करने के लिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि नेक्स्ट का बटन दिया हुआ है कि आगे इसको अब बढ़ना है, ठीक है। आगे बढ़ने के बाद आपको फिर आपने जो रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी किया है उसको पेस्ट करके फॉर्म प्रोसेस कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर का कॉलम दिया हुआ है, यहाँ पे जैसे मैंने पेस्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आप कुछ भी कुछ भी डाल सकते हैं, ए बी सी डी करके आप चेक करने के लिए डालना है फ्रेंड्स, तो कुछ भी भर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देख लीजिए फ्रेंड्स आपके सामने है जो है सच्चाई, वो एकदम क्लियर आपको पता चलने वाली है। और ऐसे फॉर्म से फ्रेंड्स मेरा अक्सर काम रहता है आप लोगों को सावधान करना, तो जो भी फेक वैकेंसी आती है मैं आप लोगों को बिल्कुल सही सही बता देता हूं। तो जो चैनल पर पहली बार है ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि आप लोग भविष्य में जो भी फेक वैकेंसियाँ आएँ उससे आप लोग सावधान रहें, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप एड्रेस में भी कुछ भी डालोगे ना फ्रेंड्स, जैसे कि यहाँ पे दिस फील्ड इज़ रिक्वायर्ड कर रहा है, कुछ भी डाल लेंगे फ्रेंड्स, और क्वालिफिकेशन डिटेल नीचे डालना, इसमें भी कुछ भी डाल डाल लोगे। उसके बाद मैं सबमिट करके दिखाता हूँ कि क्या आगे बता रहा है, पैसे कहाँ पे आप लोग को ये डिमांड करेगी। जैसा कि फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने यहाँ पे आप देख ही सकते हैं मैंने क्या क्या डाला हुआ है, कुछ से कुछ भी यहाँ पे आप नीचे मार्क्स में दिखा देते हैं फ्रेंड्स, मेरे नंबर में क्या डाला है, एड्रेस में भी देखिए कुछ से भी कुछ डाल दिया है, और आपको मार्क्स में भी दिखा देते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, देखिए नंबर में मैंने क्या क्या मैट्रिक और इंटर में क्या कुछ से भी कुछ डाला हुआ है। इसको उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ना है। यहाँ पे कोई भी फ़ोटो सेलेक्ट कर लीजिए आप, कोई भी सिग्नेचर सेलेक्ट कर लीजिए, उससे भी देखिए सबमिट बटन दबाया मैंने, अभी आपके स्क्रीन पे देखिए क्या आएगा, thanks your application submitted successfully. अब देखिए यहाँ पे चार सौ रुपये का यहाँ पे ये नेक्स्ट करेंगे तो आपको पेमेंट करने के लिए मांगेगा। तो इससे आप लोग ने क्या समझ लिया फ्रेंड्स की जो भी वैकेंसियाँ आती हैं उस पर आपको तुरंत से आंख मूंद के भी विश्वास नहीं कर लेना है। थोड़ा सा जो भी ट्रस्टेड लोग हैं जो पहले समझते हैं इन चीज़ों के बारे में, उनसे ज़रूर आपको जानकारी ले लेनी चाहिए। और मैं आपको फ्रेंड ये बता देता हूँ कि मेरे चैनल पे अगर आप हैं, जो भी पहले से भी हैं, उनको ये चीज़ पता होंगी कि जो भी वैकेंसी शुरू से भी फेक आती है, मैं अक्सर उस पर वीडियो बना के आप लोग को सचेत करता आ रहा हूँ। इस कारण से बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी झेलने को मिल जाती हैं फ्रेंड्स, कई बार कॉन्टैक्ट करके धमकी वमकी भी देने लग जाते हैं। लेकिन जो हकीकत है फ्रेंड्स, आपको अभी पता चल गया होगा कि ये वैकेंसी आप लोग को नहीं भरनी है। और ये जो अभी parichari की फ्रेंड्स बात हो रही है, parichari और computer operator की, तो आपको बता दूं फ्रेंड्स कि विद्यालय में बिहार सरकार के स्कूल में जो parichari का जो पोस्ट है वो क्रिएट किया गया है, वो उसके लिए वैकेंसी आएगी। हर एक डिस्ट्रिक्ट का ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ पे देख सकते हैं, वो भी हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है। जिला परिषद से उसकी बहाली की जाएगी और जो आपके डिस्ट्रिक्ट में जो पैनल होगा, जहाँ पे शिक्षा विभाग का ऑफिस होता है, वहाँ से उसका पैनल तैयार करा के उसके बाद उसका एक लिस्ट क्रिएट किया जाएगा और उस हिसाब से मतलब कि मैट्रिक इंटर का जो भी मार्क्स है आपका, उसके अनुसार उसमें मेरिट बनाई जाएगी। तो उसके लिए फ्रेंड्स अगर जिनका मार्क्स अच्छा होगा उनको बेस्ट ऑफ लक, उसमें उनका काफ़ी अच्छा चांस है, वहाँ पे उनकी बहाली हो सकती है। और बाकी फ्रेंड्स डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो भविष्य में अगर कोई भी वैकेंसी निकलती है तो ज़्यादातर चांस है कि बेल्ट्रॉन को ही मिलेगी अगर वो टेम्प्रेरी निकलती है तो। अगर परमानेंट निकलती है फ्रेंड्स तो अक्सर मेरी वीडियोज़ आती रहती है, तो चैनल पे अगर आप पहली बार हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप भी सचेत रहें। इंतजार करिए फ्रेंड्स मेरे किसी नए वीडियो का, तब तक के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद।